Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, अभी हम शुरू करेंगे दूसरी कक्षा हिंदी का चौथा पाठ, जिसका नाम है माँ। ये एक छोटी सी कविता है माँ के बारे में। तो शुरू करते हैं, सबसे पहले पढ़ेंगे फिर समझेंगे। माँ तुम कितनी भोली भाली, कितनी प्यारी प्यारी हो, दिल से सच्ची मिसरी जैसी, सारे जग से न्यारी हो। एक बच्चा अपनी माँ को कहता है, माँ तुम कितनी भोली भाली, कितनी प्यारी प्यारी हो, दिल से सच्ची मिसरी जैसी, सारे जग से न्यारी हो। कि माँ तुम कितनी भोली हो, कितनी सीधी हो और कितनी प्यारी भी हो, दिल से बिल्कुल सच्ची हो, मिसरी के जैसी हो। मिसरी आप सबने देखी होगी, खाई भी होगी। देखो ऐसी होती है मिसरी, ये है मिसरी। तो तुम दिल से सच्ची हो और मिसरी के जैसी ही मीठी हो। दिल से सच्ची मिसरी जैसी, सारे जग से न्यारी हो। जग मतलब दुनिया, पूरा संसार, और तुम पूरी दुनिया से बिल्कुल न्यारी हो। न्यारी मतलब अलग, सारी दुनिया से अलग हो। तुम बहुत भोली हो, बहुत सीधी हो, बहुत प्यारी हो, दिल की सच्ची हो, मिसरी की तरह ही मीठी हो और पूरी दुनिया से बिल्कुल अलग हो। मेरे मन में जोश तुम्ही से, तुमसे ही प्रकाश, मुझमें साहस तुमसे आता, तुमसे ही विश्वास। मेरे मन में जोश तुम्ही से, तुमसे ही प्रकाश, मुझमें साहस तुमसे आता, तुमसे ही विश्वास। तो मेरे मन में जो जोश है वो तुम्ही से है और तुमसे ही मुझे प्रकाश मिलता है। प्रकाश मतलब रोशनी, और तुम्हें मुझे रोशनी दिखाती हो, आगे की राह दिखाती हो। मुझ में तुम्ही से ही साहस आता है। साहस मतलब हिम्मत। मेरे अंदर जो हिम्मत है, कुछ करने की चाह है, वो तुम्हारे ही कारण है, तुम्ही से ही मुझे मिली है और तुमसे ही मुझे विश्वास मिलता है। खुद पर विश्वास होता है कि ये मैं कर सकता हूँ। तो मेरे मन में जोश, जोश तुम्ही से, तुमसे ही मेरे मन में जोश आता है, तुमसे ही मुझे रोशनी मिलती है, प्रकाश मिलता है। अ, साहस मुझ में हिम्मत तुमसे ही आती है और तुमसे ही विश्वास मिलता है। ये कविता आप सभी को याद करनी है। फिर से पढ़ते हैं। माँ तुम कितनी भोली भाली, कितनी प्यारी प्यारी हो, दिल से सच्ची मिसरी जैसी, सारे जग से न्यारी हो। मेरे मन में जोश तुम्ही से, तुमसे ही प्रकाश, मुझ में साहस तुमसे आता, तुमसे ही विश्वास। और ये कविता लिखी है अनुभव राज ने। ठीक है, अब आते हैं प्रश्नों पर। शब्दों का खेल, चंद्र बिंदु का कमाल। माँ के ऊपर चंद्र बिंदु लगाने से माँ हो गया। ये था माँ माँ। आइए कुछ और शब्द देखते हैं। नीचे दिए गए चित्रों को देखिए, ये चित्र दिए हैं, इनको देखना है। शब्दों को पढ़िए, नीचे जो शब्द है उनको पढ़ना है और लिखने का प्रयास कीजिए और फिर यहाँ पर इन्हें लिखना है। तो ये है आँख, आँख एक लिखा हुआ है, यहाँ पर आप खुद से लिखेंगे ये आँख, ठीक है। ये है बांस, तो दोनों जगह आपको लिखना है, यहाँ पर भी बांस, और बोल बोल कर लिखना है बांस। ये है दांत, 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 ठीक है। आगे ये है बांसुरी, बांसुरी, बांसुरी। और ये है सांप, सांप। नेक्स्ट, आगे है माँ कविता में से कुछ शब्द नीचे दिए गए हैं। इस कविता के कुछ शब्द नीचे दिए हैं, उनका प्रयोग करते हुए अपने परिवार के सदस्यों के लिए दो चार पंक्तियाँ लिखिए। आपको इन शब्दों का प्रयोग करना है और अपने परिवार के सदस्यों के लिए दो चार पंक्तियाँ लिखनी हैं। जैसे शब्द है भोली भाली, प्यारी प्यारी, दिल से सच्ची, जग से न्यारी। तो किसी के भी बारे में आप लिख सकते हैं। जैसे मेरी दादी माँ बहुत भोली भाली है, वो प्यारी प्यारी बातें करती हैं, दिल से बिल्कुल सच्ची है और वो मुझे सारे जग से न्यारी लगती है, सबसे अलग लगती है। या फिर माँ के बारे में तो कविता में दिया ही है, उनके बारे में भी आप लिख सकते हैं। या फिर भोली भाली कौन हो सकती है? आपकी दादी हो सकती है, माँ हो सकती है, बहन हो सकती है। आप अपनी छोटी बहन के बारे में लिख सकते हैं कि मेरी छोटी बहन, छोटी बहन भोली भाली है, मतलब बहुत सीधी है, भोली भाली है। आगे है प्यारी प्यारी, उसकी प्यारी प्यारी मुस्कान है, प्यारी प्यारी मुस्कान है। फिर है दिल से सच्ची, वह दिल से, वह दिल से सच्ची बातें करती है, करती है। फिर है जग से न्यारी। वह मुझे जग से से न्यारी लगती है लगती है। ठीक है? तो इस तरीके से आप लिखेंगे, मेरी छोटी बहन भोली भाली है, उसकी प्यारी प्यारी मुस्कान है, वह दिल से सच्ची बातें करती है, वह मुझे जग से न्यारी लगती है। ठीक है तो ये था दूसरी कक्षा हिंदी का चौथा पार्ट। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching.